हेलो स्टूडेंट्स, तो मोस्ट welcome अपने इसी VNR Classes में। आज लेके आए हैं हम आपके लिए important question paper series BSc second year के लिए एग्जामिनेशन 2021 के लिए, यानी 2021 का जो अभी हमारा सिलेबस चल रहा है, इस सिलेबस में हमारे जूलॉजी के फर्स्ट पेपर यानी कॉर्डेटा की बात करें तो कॉर्डेटा में क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, तो आपको पता है कि मैं पिछले दो सालों से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर सीरीज देते हैं, क्योंकि मेरे बाद काफ़ी लोगों ने कोशिश किया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर सीरीज का, लेकिन ध्यान देना ओरिजिनल तो ओरिजिनल होता है। चलते हैं अपने इसी पॉइंट को डील करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं आखिरकार कॉर्डेटा में हमको लेने के बाद हम कॉर्डेटा को कहाँ से स्टार्ट करेंगे। कॉर्डेटा के चारों पार्ट को देखना है हमको, हेमिकॉर्डेटा देखना है, यूरोकॉर्डेटा, सिफेलोकॉर्डेटा और वर्टिब्रेटा के चार पार्ट को देखना है। इन चारों पार्ट को अलग-अलग यूनिट में, फोर यूनिट में डिजाइन किया गया है। तो आपको सबसे पहले यहाँ से आप हमसे परिचित हैं, हमारे क्लासेस से परिचित हैं, तो आगे चलते हैं। टाइमिंग की बात करते हैं तो टाइमिंग फिर वहीं आपके लिए दिया जाएगा, क्या तीन घंटे टाइमिंग रहेंगे, तो तीन घंटे आपको सबको मिलते हैं, आपको मिलेंगे तीन घंटे पंद्रह मिनट, पंद्रह मिनट पेपर के लिए होते हैं, बाकी काम आप पूरा कर लीजिएगा पंद्रह मिनट में, लेकिन तीन घंटे लगाइएगा अपने पेपर पॉइंट्स के लिए। आगे बात करते हैं मैक्सिमम मार्क्स का, तो मैक्सिमम मार्क्स यहाँ पे फिफ्टी दिया जाएगा, ठीक। तो ध्यान देना फिफ्टी मार्क्स के लिए सबसे पहले बात करेंगे वर्ड के लिए, जो छोटे क्वेश्चंस होंगे वो हमारे पास जाएंगे दो सौ वर्ड के साथ साथ, और जो बड़े क्वेश्चंस होंगे उनके आंसर जाएंगे पाँच सौ वर्ड के साथ। मतलब कुल मिला जुला के जो छोटे क्वेश्चंस होंगे उनकी लिमिट तैयार करिएगा कि आपके पाँच नंबर के यदि क्वेश्चंस होंगे तो पाँच नंबर के क्वेश्चंस के लिए आप जाएंगे वन पॉइंट फाइव पेज के पास, एंड जो लॉन्ग क्वेश्चंस होंगे उसके पास जाएंगे लगभग फोर पेज के पास, कि फोर पेज करेंगे तो आपका वन ट्वेंटी, वन हंड्रेड टेन, लगभग वन हंड्रेड फाइव ऐसे वर्ड आ जाते हैं एक, एक कह सकते हो पेज में। तो वहाँ से आप फोर पेज फाइव पेज तक जा सकते हैं। यदि फिगर आ गया होगा तो आप इंक्लूड कर लीजिएगा अपने उसी पेजेस के अंदर। आगे बात करते हैं सेक्शन ए। देखो पेपर जो तीन सेक्शन में डिजाइन होता है, नंबर बात करते हैं सेक्शन ए की। सेक्शन ए हमारा आएगा, यहाँ से पांच क्वेश्चन आते हैं दो दो नंबर के। से बात करते हैं सेक्शन ए के। सेक्शन ए का नंबर फर्स्ट कह रहा है कि यहाँ पे मेंशंस करने हैं उनके साइलेंट फीचर्स जितने भी दिए गए हैं। यहाँ पे आपको आ, कुल सात से आठ, ध्यान देना सात से आठ एनिमल दिए जाते हैं और उन एनिमल का क्लासिफिकेशन करना पड़ता है और उनके साइलेंट फीचर्स करने पड़ते हैं। तो ध्यान दीजिएगा ये दो नंबर के होते हैं, तो एक नंबर जाता है क्लासिफिकेशंस को और एक नंबर जाता है हमारे साइलेंट फीचर्स को। साइलेंट फीचर आप तीन लिखिएगा, तीन से चार कर सकते हैं, ज़्यादा मत करिएगा, एंड उनका क्लासिफिकेशन सही से दिखाइएगा। क्लासिफिकेशन सही रहेगा तो आप साइलेंट फीचर को कम लिखते हैं तब भी आपका पॉइंट्स क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको स्क्रीन पे दिख रहा है और लगभग मैंने दिखा दिया है, तो आप स्क्रीनशॉट कर लेंगे, नहीं तो पीडीएफ हमारे एप्लीकेशन से मिल जाएंगे, ठीक। आप वहां से जाके विजिट करके आप वहां से बड़े अच्छे से इसको नोट डाउन कर सकते हैं। ठीक, आपको ऊपर ही स्टडी मटेरियल या फ्री स्टडी मटेरियल के अंतर्गत ये पूरे फाइल वहाँ पे अपलोड है। ओके, तो बात करते हैं सबसे पहले यहाँ पे देखो आ, मैंने क्या किया है, मैंने आठ इधर दिए हैं और आठ इधर दिए हैं, तो पाँच इधर से करना है, पाँच उधर से करना है, तो पाँच आठ आएगा जिसमें से पाँच कर लेने हैं। ठीक, आप इसके क्लासिफिकेशंस को एकदम ध्यान दे के जितने भी यहाँ पे सोलह क्लासिफिकेशन एनिमल के दिए गए हैं, इन सोलह का क्लासिफिकेशन एक बार तैयार कर लेंगे। ठीक, यदि आप पिछले प्रीवियस ईयर के पेपर लेते हैं तो ध्यान दीजिएगा, ये मैं लगभग लगभग सिक्सटी फोर से सिक्सटी फाइव यूनिवर्सिटी को देखने के बाद ये तैयार किया गया है। कुछ क्वेश्चन पहले साल के भी हैं, कुछ नए डाले गए हैं इस साल। बात करते हैं सेक्शन बी की। सेक्शन बी जो हमारा होता है वो क्या कहता है, और टू इंटू टेन, मतलब यहाँ से दो क्वेश्चन आपको करने होंगे, बीस नंबर, दस दस नंबर के दो क्वेश्चन, मतलब कुल मिला के बीस नंबर मिलेगा सेक्शन बी से आपके लिए। यहाँ आते हैं आपको मिलेंगे चार क्वेश्चन, चार क्वेश्चन में से दो करना पड़ता है एंड दो छोड़ देना पड़ता है। तो मैं यहाँ पे लेके आया हूँ आपके लिए दस क्वेश्चन, दस में से आपको पेपर में दो ही करना है, तो ध्यान दीजिएगा चार आएगा इसमें से फिक्स है, तीन या दो तो फिक्स है, मतलब दो कंपलसरी आएगा ही आएगा, ये आप जरूर ध्यान दीजिएगा। तो नंबर फर्स्ट कह रहा है, क्वेश्चन नंबर टू यहां से देखें तो डिस्क्राइब the कह रहा है एक्सटर्नल मार्फोलॉजी ऑफ बैलेनोग्लॉसस का वीडियो मेरे लेक्चर क्लासेस के अंतर्गत डाला गया है, आपको मिल जाएगा अपने प्लेलिस्ट के अंतर्गत। ठीक, तो डिस्क्राइब कर देना है उसके एक्सटर्नल मार्फोलॉजी की, उनकी बॉडी क्या कहती है, उनकी बॉडी के डिवीजन्स क्या हैं, उनके कलरेशंस क्या हैं, एनी वन क्लासिफिकेशन के साथ इसको कंप्लीट कर सकते हैं। दस नंबर मैक्सिमम जाएंगे आप इनको फाइव पेज एंड मिनिमम जाएंगे थ्री पेज, ठीक, क्योंकि दस नंबर के क्वेश्चंस हैं, लंबे जाएंगे। आगे बात करते हैं नंबर थ्री की। नंबर थ्री थ्री कह रहा है कि describe the digestive system of Balanoglossus in brief. जो हमारा बैलेनोग्लॉसस होती है उसके डाइजेस्टिव सिस्टम्स क्या कहता है, मैं पढ़ाया हूँ, मेरे लेक्चर क्लास मिल जाएंगे आपको, आपके प्लेलिस्ट में होंगे। ठीक, तो डाइजेस्टिव सिस्टम करना है बैलेनोग्लॉसस की, ब्रीफ करना, ज़्यादा डिटेल मत करिएगा क्योंकि टाइम ज़्यादा लग जाएगा तो आपको क्वेश्चन हो सकता है छूट जाए। आगे बात करते हैं कि on account of the general features and यहाँ पे एफिनिटीज ऑफ सिफेलोकॉर्डेटा, यानी सिफेलोकॉर्डेटा की उत्पत्ति कैसी हुई है, उसकी उत्पत्ति के साथ साथ उसके जनरल फीचर्स, हमारे लक्षण क्या क्या हैं एंड वो किससे किससे बंधुता दिखाता है, यानी किसके किसके साथ जुड़ा होता है, ये बताना है। आगे क्वेश्चन नंबर फाइव के पास चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव कह रहा है कि describe the blood vascular system of Herdmania with figure, यानी डायग्राम। डायग्राम मोस्ट इंपॉर्टेंट है इस पेपर के लिए। तो हार्डमानिया का ब्लड वैस्कुलर सिस्टम मैं पढ़ाया हूँ काफ़ी अच्छे से, आप देख सकते हैं वहाँ से जाके काफ़ी डिटेल में पढ़ाया हूँ। हो सकता है मेरा वो पहले साल का क्लास है, पहले साल के क्लासेस में वो लैंग्वेज ना रहा हो मेरे पास, बट आपने प्यार दिया है उस वीडियो को भी, तो जाके एक बार लाइक और यदि लाइक नहीं किए होंगे उस वीडियो को अभी तक नहीं देखे हैं तो वीडियो को लाइक करिएगा और नीचे कमेंट करके बताइए कैसा लगा सर।
आपके कमेंट हमारे मोटिवेशंस होते हैं, आपके लाइक हमारी पावर होती है, तो दोनों को ध्यान में रखिएगा, स्टूडेंट को शेयर करते रहिएगा ताकि ये पूरा का पूरा काफ़ी अधिक बच्चों को वीडियो मिल सके और उनको बेनिफिट हो सके। आप पेपर दे के आइएगा तो बताइएगा सर कितना मैच किया, ठीक। नहीं तो अभी फर्स्ट ईयर का भी मैं दूंगा तो फर्स्ट ईयर में यदि आप पेपर नहीं दे पाए होंगे या दिए होंगे तो मिला लेना कि डियर की कितना आता है मेरे इसी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर सीरीज की वजह से। ओके, चलते हैं अपने पॉइंट की तरफ। पॉइंट के नंबर सिक्स की बात करते हैं। नंबर सिक्स कह रहा है कि describe the digestive system of Herdmania in brief. देखो डाइजेस्टिव सिस्टम आपको तीन का करना होता है यहाँ पे, ब्लेनोग्लॉसस, हर्डमानिया एंड ब्रेंचियोस्टोमा, ठीक। इन तीनों को ध्यान रखिएगा। तीनों के स्पेशली बात करें तो डाइजेस्टिव सिस्टम में से एक सिस्टम किसी न किसी एनिमल का जरूर आएगा। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की। क्वेश्चन नंबर सेवन कह रहा है कि what do you mean by, ठीक, retrogressive metamorphosis, describe it in ascidian tadpole larva. यानी जो एसिडिशियन टैडपोल लार्वा होता है उसका मेटामार्फोसिस का जो कायांतरण होता है वो कैसे होता है, उसके प्रोसेस को दिखाना है। मैं एसिडिशियन लार्वा जो है टैडपोल लार्वा है, इसका क्लास भी बनाया हूँ, सारे लेक्चर मेरे आप, आप चैनल पे आपको मिल जाएंगे प्लेलिस्ट के अंतर्गत। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट कह रहा है describe the blood vascular system of Branchiostoma. तो ब्रेंचियोस्टोमा का ब्लड वैस्कुलर सिस्टम भी दिखाना है, इसका भी क्लास आपको मेरे चैनल के अंतर्गत यानी प्लेलिस्ट के अंतर्गत मिल जाएगा। पूरा प्लेलिस्ट उठा के एक बार देख लो। वीडियो को बनाओ, मैंने बनाया है इसलिए कि आप प्लेलिस्ट को जाकर देखें और देखने के साथ साथ वहाँ पे जो भी पॉइंट आपको नहीं समझ में आया नीचे कमेंट करें, हो सकता है मैं समझा दूँ। वैसे कोशिश कर किया हूँ मैं अपने क्लासेस के अंतर्गत कि आपको छोटे छोटे पॉइंट्स में एक बार समझा दूँ एंड बाकी नोट्स आपके बुक हैं, आपके स्टडी मटेरियल होंगे, उनसे आप कंप्लीट कर लीजिएगा। ओके, आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर यहाँ पे नाइन की। क्वेश्चन नंबर नाइन कह रहा है describe the digestive system of Branchiostoma. Branchiostoma का blood vascular system and digestive system दोनों आप ध्यान में रखिएगा, ठीक। आगे बात करते हैं नंबर टेन। नंबर टेन कह रहा है classify mammalian up to order with chief characters and examples. मतलब जो मैमेलियंस होते हैं उनके ऑर्डर तक, यानी आप क्लासिफिकेशन करेंगे पूरी कहाँ से उनकी आ, कह सकते हो कि किंगडम से लेकर जो ऑर्डर लेवल है ऑर्डर लेवल तक क्लासिफिकेशन करेंगे एंड क्लासिफिकेशन के बाद आपको उनके एग्जाम्पल्स करने हैं, हर एक का एक एक एग्जाम्पल दीजिएगा, ठीक। और मुख्य मुख्य मतलब मेन मेन जो उनके कैरेक्टर्स होंगे उसी को दिखाइएगा, ज़्यादा बकलोली नहीं करनी है, ठीक, क्योंकि एग्जामिनर साइंस का है, आ, वो आर्ट का नहीं है कि लंबा लिख के चलेगा, ठीक। आप टू the point दिखाएं, टीचर खुश, नंबर मिल गया। आगे बात करते हैं question number eleven. Question number eleven कह रहा है कि describe biting mechanism of poisonous snake. मैं देखो इसको नहीं पढ़ा पाया हूं, बट कोशिश करूंगा कि आपके पेपर होते होते इस क्वेश्चंस को तो करा ही दूंगा। ओके, ठीक, वैसे नहीं होगा तो यूट्यूब पे वीडियो किसी ना किसी टीचर का पढ़ा होगा, आप देख सकते हैं, ठीक, नहीं तो मैं खुद ही पढ़ा दूंगा। ओके, मैं ये नहीं कहता कि मेरे ही वीडियो आप देखो, किसी की वीडियो यदि आपको मिल रही है, आप, आपके नॉलेज अच्छे होने चाहिए, आप स्टूडेंट्स हैं, आपका बेहतर बेहतर से बेहतर आपका पेपर जाना चाहिए। हम लोग ऑनलाइन आए हैं तो पेपर बेहतर करने के लिए आए हैं, ठीक। आगे बात करते हैं नंबर ट्वेल्व पे। नंबर ट्वेल्व कह रहा है कि classify Reptilia up to order with salient feature and examples. मतलब यहाँ पे रेप्टेलिया जो हमारा आ, क्या है क्लास है, ठीक, इसका क्या करना है, इसका भी ऑर्डर तक क्लासिफिकेशन करने हैं और उनके साइलेंट फीचर यानी जो मेन मेन बातें हैं उनकी मेन मुख्य मुख्य लक्षण है उनको आप दिखाएंगे एंड उनके एग्जाम्पल्स को भी यहाँ से वेरीफाई कर लेंगे। अब बात करेंगे section number B. Section number B से देखो कुल आता है यहाँ मिला जुला के आएगा आठ क्वेश्चन, आठ या छः क्वेश्चन आता है, जिसमें से आपको चार क्वेश्चन करने पड़ते हैं, ठीक। तो आठ क्वेश्चन आएगा तो पाँच पाँच नंबर का आएगा, तीन क्वेश्चन आएगा तो सात सात नंबर का आएगा, ठीक, इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ से चार नंबर, चार क्वेश्चन आएंगे, चार क्वेश्चन आपको करने होंगे जो बीस नंबर पूरा करेगा आपका। तो चलते हैं सब में आर करके अथवा करके देगा, जैसे पेपर डिजाइन किया जाता है वैसे पेपर मैंने भी डिजाइन करने की कोशिश किया है आपके लिए, ये रंगीन थोड़ा बना दिया हूँ अच्छा लगने के लिए। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर यहाँ पे थर्टीन की। क्वेश्चन नंबर थर्टीन कह रहा है कि write short notes of neoteny and examples it significance, ठीक, कि आपके जो नियोटिनी होते हैं उनके एग्जाम्पल्स को रिप्रेजेंट करना है, एग्जाम्पल को रिप्रेजेंट करने के साथ साथ उनके सिग्निफिकेंस क्या है, महत्व क्या होते हैं नियोटिनी के, आप उनको दिखा दीजिएगा, ठीक। ये देखो फिगर इसमें होगा, फिगर को जरूर दिखाइएगा क्योंकि पाँच नंबर है, पाँच नंबर दो नंबर फिगर के साथ चला जाएगा, एक नंबर फिगर के साथ चला जाएगा, दो नंबर फिगर के साथ चला जाएगा, दो नंबर नियोटिनी के पास एंड एक नंबर आपके उसके एग्जाम्पल्स के पास चला जाता है। इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। Describe nephridium of Branchiostoma with a neat labelled diagram, यानी जो आवश्यकता के अनुसार आप एक फिगर बनाएंगे, किसका, नेफ्रेडियम का, किसके अंतर्गत जो हमारा ब्रेंचियोस्टोमा होता है, ब्रेंचियोस्टोमा की बॉडी में कैसे पूरी पूरी आ, उनकी स्ट्रक्चर्स होती है एंड उनके स्ट्रक्चर्स की पूरी पूरी जो जानकारी होती है वो क्या दे रहा है एंड उनकी जो पूरी स्ट्रक्चर्स है उन पूरी स्ट्रक्चर्स के अंतर जो एक छोटी छोटी बातें उनकी दी जा रही है वो कितने अच्छे हैं, किस बात पे उनकी पूरी पूरी डायग्राम दी जा रही है, आप उसको ज़रूर कंप्लीट करेंगे अपने उसी आंसर के अंतर्गत, क्योंकि यहाँ पे आंसर मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है, आप उसको किसी भी रीजन से छोड़ेंगे नहीं। आगे बात कर लेते हैं यहाँ से क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन कह रहा है कि write write on short notes on the parental care in amphibian, यानी जो एम्फीबिया होता है, जो उभय कह सकते हो क्या कहते हैं एम्फीबियन को, छोड़ो एम्फीबियन होते हैं, हिंदी नहीं पता, ठीक, एम्फीबियन होते हैं, उनका पेरेंटल केयर यानी मात्र जो मातृ कह सकते हो केयर यानी देखभाल होता है वो कैसे कंप्लीट करता है एम्फीबिया, ठीक, उसको ध्यान दीजिएगा। यानी छोटे छोटे जो बच्चे होते हैं, ईग होते हैं, उनको कैसे पेरेंटल सपोर्ट मिलता है आप उसको दिखाइएगा। फिगर इसमें है, एक फिगर है, आप उस फिगर को भी कंप्लीट करिएगा। आगे कह रहा है कि शॉर्ट कह रहा है write short essay on the यहाँ पे Dentition, dentitions found in mammalians, यानी आ, इनकी जो दांत होती है, दांत किस प्रकार दंत पाए जाते हैं मैमेलिया के अंतर्गत, उनकी दांत की संरचनाएँ क्या होती हैं, उन पे ऐसे लिखना है, ठीक। तो उनकी दांत को आप सही तरीके से दिखा दीजिएगा, फिगर इसमें है, फिगर को जरूर कंप्लीट करिएगा। आगे कह रहा है क्वेश्चन नंबर 15 कह रहा है कि, कि short write a short notes of on the origin of Chordata. इसका वीडियो मिल जाएगा आपको कि आखिरकार जो कॉर्डेटा होता है उसकी ओरिजिन कैसे हुई है, वो क्या-क्या बताता है अपने पॉइंट में। ये पूरा पूरा वीडियो आप यहाँ से देख सकते हैं, मैंने अभी करंट पढ़ाया हूँ इसको। आगे बात करते हैं describe the general character of, यहाँ पे प्रोटोथीरिया, जो प्रोटोथेरिया है, प्रोटोथेरिया का एग्जाम्पल करना है एंड उनका कैरेक्टर्स करना है। केवल इनमें क्लासिफिकेशन के अंतर्गत मत जाना, लंबा हो जाएगा। केवल आप यहाँ से प्रोटोथेरिया के एग्जाम्पल कर लेंगे एंड उनके साइलेंट फीचर्स को दिखा देंगे। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, सिक्सटीन की, करा है describe air sac of pigeon, यानी जो कबूतर होता है, कबूतर का जो एयर सैक होता है, वायु कोश होता है, वो कैसी होती है, उसको फिगर बनाइए और उसके बारे में उनको डिस्क्राइब भी करना है। आगे बात कर लेते हैं यहाँ से कह रहा है कि आ, और आ, सा और हाँ चलो इसका शायद आर करके नहीं दिया है, चलो इसका आर नहीं दिया, मैंने लिखा था बट are आपको ठीक छोड़ जाने दो। आगे बात कर लेते हैं यहाँ से write short notes on the ठीक आर्कियोप्टेरिक्स एंड गिव इन या गिव it significance. आखिरकार जो हमारे आर्कियोप्टेरिक्स है इसका क्या सिग्निफिकेंस रहा है, कैसे कनेक्टिव लिंक हैं, कैसे इनके फॉसिल्स मिले हैं, क्या क्या ये रिप्रेजेंट करते हैं, किस एरा को रिप्रेजेंट करते हैं, पूरा इतिहास लिखना है इसके बारे में, यानी हिस्ट्री करनी है, ठीक, उनके सिग्निफिकेंस के साथ। आगे बात करें describe characters of class Aves. Class Aves का केवल कैरेक्टर लिखना है, ना क्लासिफिकेशन लिखना है, एक आध एग्जांपल दे देंगे तो बल्ले बल्ले हो जाएगा, ठीक। आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 18 की। क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है describe the brief the salient feature of, देखो साइलेंट फीचर जब भी बोलेगा, ठीक, क्या बोलेगा, साइलेंट फीचर जब भी बोलेगा उसके छोटे छोटे पॉइंट्स को आप ध्यान दीजिएगा कि पॉइंट करके लिखिएगा तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। कह रहा है कि describe the brief the salient feature of Lagomorpha Rodentia. Lagomorpha क्या होता है, रेडेंसिया क्या होता है, दोनों के साइलेंट फीचर दिखाएंगे। कम से कम आप सात सात silent feature, seven silent feature इधर और सेवन साइलेंट फीचर इधर जरूर दिखाएंगे। आगे बात कर रहा है कि write on, write a note on, ठीक, डोर एडाप्टेशन, ठीक, क्या कह रहा है, door adaptations of chameleon based on its mode of life. जो हमारे मेड ऑफ लाइफ है, मेड ऑफ लाइफ में, लाइफ में जो कैमेलियन है, कैमेलियन के अनुसार, ठीक, क्या कैमेलियन के अनुसार, देखो ये डोर नहीं रहेगा, द रहेगा स्टूडेंट, इसको ध्यान दीजिएगा, टाइपिंग मिस्टेकिंग हो गई है। तो राइट कह रहा है, राइट A notes on the adaptation of chameleon based on its mode of life, यानी कैमेलियन के अनुसार, यानी कैमेलियन की जो जीवन पद्धति के आधार पर हुए अनुकूल अनुकूलन जो हुआ है, आज अडॉप्टेशन हुआ है, उस पर आपको टिप्पणी लिखना है कैमेलियन ने किस किस बेसिस पे किसके किसके एडाप्टेशन की बात की थी। क्वेश्चन नंबर 19 के पास चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 कह रहा है कि write a write a short notes of coelom of किसकी, हर्डमानिया की। आखिरकार हर्डमानिया का सिलोम कैसा होता है, उसके सिलोमिक कंडीशन कैसे होते हैं, फिगर बड़ा इंपॉर्टेंट इसमें है, जरूर दिखाइएगा। आगे बात कर लेते हैं, उसी का देखो कह रहा है, उसी में आर करके दे दिया है, क्वेश्चन और आएगा। कह रहा है कि describe the excretory system of Branchiostoma. तो ब्रेंचियोस्टोमा का एक्सक्रेटरी सिस्टम क्या कहता है, केवल फिगर दिखाकर थोड़ा सा सबके बारे में थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दीजिएगा, एक एक लाइन दो दो लाइन आपका दो पेज के अंतर्गत डेढ़ पेज के अंतर्गत ये हो जाएगा। आगे बात करते हैं लास्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, question number twenty. Question number twenty कह रहा है draw a well labelled diagram of VS, यानी और यहाँ पे वीएस ऑफ मैमेलियन टीथ, जो मैमेलियन टीथ होती है उसकी जो काट होती है, ठीक, तो काट को आप जरूर दिखाइएगा, वीएस सेक्शन की बात कर रहा है, ठीक। आगे आर करके दिया है, डिफरेंट करके कभी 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 किसी किसी पेपर में किसी किसी यूनिवर्सिटी में देखो डिफरेंट करके देता है, अब इसको देख लीजिएगा, यदि आप में आएगा तो बल्ले बल्ले हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ से आ, कितने डिफरेंट आते हैं, दो या तीन डिफरेंट आते हैं, दो डिफरेंट आते हैं कभी कभी, कभी कभी तीन डिफरेंट आते हैं, इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा, ठीक। तो पहला डिफरेंट यहाँ पे क्या कह रहा है, एक एकेनिया बोल रहा है, Echeneia and Craniata, Echeneia and Craniata जो होता है उसके बीच आप डिफरेंट दिखाएंगे, बॉक्स बनाएंगे लंबा चौड़ा। मैं एक दिन लाइव क्लास लूंगा तो लाइव क्लास में आपको बता दूंगा कि फिगर यानी किस लेवल से आप फिगर बनाएंगे, कहाँ पे कैसे एग्जाम्पल देने हैं। आप इंटर तक लिखे हैं, बीएससी में थोड़ा सा रूट चेंज होगा क्योंकि कॉपी की जो साइज होती है वो बदल जाती है बीएससी में, ठीक। आपको पता होगा फर्स्ट ईयर में वैसे पेपर दे नहीं पाए क्योंकि कोरोना हो गया था, ठीक। तो लंबा पेपर एक दो पेपर किसी किसी यूनिवर्सिटी में हुआ, बाकी जगह हुआ ही नहीं, ठीक। तो इसको देखो, एक आप जो खाका बनाएंगे, एक टेबल बनाएंगे, टेबल के लेफ्ट हैंड साइड आपको क्या लिखना है, यहाँ पे टेबल के लेफ्ट हैंड साइड आप कर लेंगे एक्रेनिया एंड टेबल के राइट हैंड साइड कर लेंगे यहाँ पे क्रेनिएटा। दोनों को आप कम से कम पाँच से सिक्स मतलब पाँच से छः छोटे छोटे लक्षण को, सिम्टम्स को आप दिखाएंगे। नंबर बी में चलते हैं, यहाँ पे नंबर बी कह रहा है कि एगेंथा, एगेंथा एंड एगंथा को आप करना है एंड दूसरे उसी पॉइंट्स में राइट हैंड साइड के कॉलम में आप क्या करेंगे, यहाँ पे गैनेथोस्टोमेटा, गैनेथोस्टोमेटा जो है उसके राइट हैंड साइड के साथ आप पूरे पूरे पाँच से छः लक्षण को लिख देंगे। आगे बात करते हैं नंबर सी कह रहा है, नंबर सी यहाँ से छोटा सा पॉइंट्स आता है, देखो नंबर सी स्पेशली यहाँ से ले तो चलो क्या कह रहा है, ऑफडिया कह रहा है, ऑफडिया, ऑफडिया क्या होती है, ऑफडिया के बारे में बताना है या ऑफडिया, ठीक। ओफिडिया स्पेशली एग्जांपल्स आप ओफिडिया करेंगे एंड उसके सिम्टम्स को दिखाएंगे, साइलेंट फीचर्स को दिखा देंगे, पांच पॉइंट्स। एंड दूसरा उसी में आ जाता है लेसर, क्या कहते हैं इसको, लेसर टीलिया, लेसर टीलिया जो है इसके साथ आप कंप्लीट करेंगे। नंबर डी के साथ चलते हैं। नंबर डी कह रहा है कि पॉइजनस एंड नॉन पॉइजनस जो स्नैक होते हैं वो मेन अंतर जरूर दिखाइएगा, भूलिएगा नहीं, जो टीथ वाला अंतर होता है उसको जरूर दिखाइएगा। ओके, चलते हैं क्वेश्चन नंबर लास्ट हमारे पास आ जाता है, लास्ट आ जाता है यहाँ पे नंबर फोर लास्ट। देखो कितना प्यारा सा क्वेश्चन है, कह रहा है कि जो हमारे रिटैटी होते हैं, रिटैटी क्या होते हैं एंड क्रेनिएटी क्या होते हैं। रिटैटी एंड क्रेनिएटी दोनों कॉलम बनाएंगे, लेफ्ट हैंड साइड जो हमारा होगा वो रिटैटी होगा एंड राइट हैंड साइड जो हमारा होगा क्रिएनेट, क्रिएनेटी होगा। इन दोनों एग्जाम्पल्स के साथ हमारा पूरा पूरा पॉइंट जो है वो कंप्लीट हो जाता है। तो आपको कैसा लगा ये क्लास नीचे कमेंट कर बताइएगा, वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। यदि आप चैनल पे पहली बार हैं तो आइए बताइए मेरे को आप किस यूनिवर्सिटी से हैं, पता चले कि हमारे बच्चे किस किस यूनिवर्सिटी से हमसे जुड़ रहे हैं, ठीक। तो मोस्ट welcome next classes यानी सेकंड पेपर हम लेके आएंगे किसका, इसका ही सेकंड पेपर आपको मिल जाएगा आज के थ्री तीन दिन बाद, ठीक। तो दो दो दिन का गैप रहेगा आपका, क्योंकि आज कल आपको मिलेगा सेकंड फर्स्ट ईयर आपको मिल जाएगा, ठीक, आज मिल जाएगा आपका फर्स्ट ईयर का, कल मिलेगा सेकेंड ईयर को, ऐसे ऐसे टाइमिंग दिया गया है, ठीक। तो दो दो दिन के गैपिंग में आपको सारे क्वेश्चंस मिल जाएंगे। लगभग हम देखेंगे तो फरवरी भर में सारे क्वेश्चन पेपर आपको मिल जाएंगे, केमिस्ट्री के, बॉटनी के, जूलॉजी के। आप बैठ के आराम से बारी बारी से दो दो दिन के अंदर सबको टिक कर लीजिएगा, मार्क कर लीजिएगा एंड पेपर के पॉइंट्स में से पूरे एक रफ लीजिएगा, एक कॉपी बनाइए एंड सारे 20 क्वेश्चंस को एक कॉपी में बंद करके रख लो, मजा आएगा पेपर देते समय। तो मिलते हैं नेक्स्ट वाले क्लास में, तब तक के लिए tata bye bye, take care.